Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर फाइव क्लास सिक्स का RBSE बुक से, और आज हम मानचित्र जो चैप्टर है उसके बारे में पढ़ेंगे। और ये बहुत बेसिक चैप्टर है और मैं मानता हूँ कि ये नॉलेज सभी को होती है। तो चलिए फटाफट से इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर कर इस चैप्टर को फ्री करते हैं। तो चलिए चैप्टर नंबर फिफ्थ का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, नई दुनिया अमेरिका की खोज का श्रेय किसको जाता है? नई दुनिया या अमेरिका की खोज का श्रेय किसको जाता है? तो देखिए, नई दुनिया क्यों कहा जाता है, नई दुनिया यहाँ वर्ड क्यों यूज किया गया है, क्योंकि जब अमेरिका की खोज हुई थी तो यूरोप, एशिया और अफ्रीका इन तीनों महाद्वीपों के बारे में ही जानकारी प्राप्त थी, और अमेरिका के बारे में जब खोज हुई तो ये इस दुनिया के लिए बिल्कुल एक नई दुनिया की तरह माना गया। तो इस वजह से इसको नई दुनिया की खोज के तरह भी देखा जाता है। इस वजह से कहा जाता है कि नई दुनिया की खोज या अमेरिका की खोज कब हुई और किसने की, तो वो थी कोलंबस ने की। हम सभी जानते हैं कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी और कब की थी, चौदह सौ बानवे ईस्वी में। चौदह सौ बानवे ईस्वी में कोलंबस ने अमेरिका की खोज की। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप से भारत तक की समुद्री मार्ग की खोज किसने की? यूरोप से भारत तक की समुद्री मार्ग की खोज किसने की? तो आप सभी जानते हैं यूरोप से भारत तक की समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी, और वो थे Vasco da Gama. Vasco da Gama चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। यहाँ एक क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट है जो आता है कि जो वास्को डी गामा थे वो कहाँ पर आए थे, तो वो आए थे केरल राज्य के कालीकट तट पर आए थे। कहाँ पर आए थे? केरल राज्य के कालीकट तट पर आए थे वास्को डी गामा, जो चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्लोब किसे कहा जाता है? ग्लोब किसे कहा जाता है? तो ग्लोब किसे कहा जाता है बच्चों? पृथ्वी का प्रतिरूप। पृथ्वी का प्रतिरूप यानी पृथ्वी का मॉडल जो बनाया होता है उसको हम ग्लोब कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानचित्र किसे कहा जाता है? मानचित्र किसे कहा जाता है? तो उसका आंसर है किसी क्षेत्र का द्विआयामी चित्रण। किसी क्षेत्र का द्विआयामी चित्रण। देखिए द्विआयामी यानी टू डी। टू डी आप सभी जानते हैं, जिसकी ये एक साइंस का विषय है टू डी और थ्री डी, लेकिन हम एक सिंपल भाषा में ये समझ सकते हैं किसी समतल जगह पर, जैसे कि पेज एक समतल जगह होती है, या किसी प्लेन जगह पर अगर किसी चीज का चित्र बना दिया जाए और तो वो क्या होगा? द्विआयामी चित्र कहलाएगा। तो द्विआयामी चित्र किसी पर्टिकुलर क्षेत्र, मान लीजिए भारत क्षेत्र है, उसको हम कोई द्विआयामी चित्रण बनाते हैं, यानी किसी प्लेन जगह पर भारत के मैप को छाप देते हैं, भा, भारत को बना देते हैं, बिल्कुल उसी के अनुपात जैसे निश्चित अनुपात में उसको बना के रख देते हैं, तो वो क्या कहलाएगा? वो उसका मानचित्र कहलाएगा, भारत का मानचित्र कहलाएगा। तो उसको हम क्या कहेंगे? क्षेत्र का द्विआयामी चित्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कौन सा मानचित्र पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों जैसे पर्वतों, पठारों, मैदानों, नदियों, महासागरों आदि को दर्शाता है? कौन सा मानचित्र पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों जैसे पर्वतों, पठारों, मैदानों, नदियों, महासागरों आदि को दर्शाता है? तो हम सभी जानते हैं वो कौन सा है? भौतिक मानचित्र या फिजिकल मैप जिसे हम कहते हैं, भौतिक मानचित्र या फिजिकल मैप। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कौन सा मानचित्र देश, राज्य, शहर, गाँव, विभिन्न देशों व राज्यों की सीमाओं को दर्शाता है? कौन सा मानचित्र देश, राज्य, शहर, गाँव, विभिन्न देशों व राज्यों की सीमाओं को दर्शाता है? तो हम सभी जानते हैं कौन सा दर्शाता है? राजनीतिक मानचित्र या पॉलिटिकल मैप। राजनीतिक मानचित्र या पॉलिटिकल मैप जिसे हम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विषयक या थीमेटिक मानचित्र किसे कहते हैं? विषयक या थीमेटिक मानचित्र किसे कहते हैं? तो देखिए, विषयक या थीमेटिक मानचित्र क्या होता है? मानचित्र जो किसी वस्तु विशेष की जानकारी दे। वस्तु विशेष की जानकारी का मतलब यहाँ पे क्या है? जैसे मान लीजिए परिवहन सिस्टम के बारे में बात की जाए, परिवहन सिस्टम के बारे में बात की जाती है तो वो कैसे, जैसे कि हमें कहीं की सड़कों के बारे में बताना है कि यहाँ से ये सड़क जाती है, यहाँ से ये ट्रेन जा रही है, यहाँ से इस तरीके से रास्ता बना हुआ है, तो हमने एक पर्टिकुलर ये दे दिया, यातायात का सिस्टम हमने अगर किसी मैप में शो कर दिया, या फिर हम शो करें तापमान के बारे में, तो हमने शो किया जैसे राजस्थान में यहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है और इस जगह पे टेम्परेचर बहुत कम रहता है, यहाँ पे सामान्य रहता है, तो हम अलग-अलग क्षेत्रों को अलग-अलग तरीके से शो कर रहे हैं वहाँ मैप के ऊपर। तो ये क्या हो गया, एक पर्टिकुलर थीम हो गई, ये पर्टिकुलर एक विषय हो गया, उसके ऊपर हमने पूरे मैप को बना दिया। तो ये क्या हो गया, विषयक मानचित्र कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा, थीमेटिक मानचित्र या विषयक मानचित्र कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भू संपत्ति या कैडस्ट्रल मानचित्र किसे कहते हैं? भू संपत्ति या कैडस्ट्रल मानचित्र किसे कहते हैं? तो देखिए भू संपत्ति, इससे ही आपको पता चल रहा है, भू संपत्ति का मतलब हो गया ये भूसंपत्ति या कैडेस्ट्रल मानचित्र आपके पास सबसे ज्यादा आसपास आपके पास किसके पास मिलता है देखने को? वो मिलता है पटवारियों के पास मिलता है। क्यों? क्योंकि मानचित्र जिसमें छोटे क्षेत्रों को बड़े पैमाने पर दर्शाया जाता है, मानचित्र जिसमें छोटे क्षेत्रों को बड़े पैमाने पर दर्शाया जाता है। तो कैसे, किस पैमाने की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है यहाँ पे? जैसे मान लीजिए गाँव में जमीन है, उस जमीन के खेतों का जो मानचित्र है वो पटवारियों के पास होता है मोस्टली, उनके पटवारी ही इसको मोस्टली रखते हैं। तो वो कौन सा खेत किसका है, किसका कितना पैमाना है, तो इस चीज की जो जानकारी रखते हैं, तो वो क्या हो गया, बहुत छोटे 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 क्षेत्र हैं, जैसे गाँव का एरिया बना लिया तो उसका पूरी जमीन का ब्यौरा उसमें रख लिया, तो वो क्या कहलाएगा, कैडस्ट्रल मानचित्र कहलाएगा। इसमें एक जो चीज और इम्पोर्टेंट है वो क्या है, वो आपका आता है ये जो बड़ा पैमाना है। देखिए आपके RBSE के बुक में बड़े पैमाने और छोटे पैमाने के बारे में बात नहीं की गई है, लेकिन कई बार इसके ऊपर क्वेश्चन मैंने अराइज होते हुए देखा है, इसलिए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। किसी मैप में एक सेंटीमीटर में अगर एक हजार किलोमीटर को दर्शाया जाए, मान लीजिए किसी एक सेंटीमीटर से कहा जाए कि मैं इसमें एक सेंटीमीटर जो लाइन खींच रहा हूँ वो एक हजार किलोमीटर के बराबर मानी जाए, तो ये एक छोटा पैमाना हो गया, ये एक बड़ा पैमाना नहीं हुआ, ये एक छोटा पैमाना, क्योंकि हमने एक बहुत बड़े स्केल को बहुत छोटी सी उसमें बता दिया, तो इसको क्या हुआ, छोटा पैमाने वाला कहा जाता है। और उसी जगह जब हम किसी गाँव का चित्र बनाते हैं, गाँव का किसी मैप को बनाते हैं, तो हम कहते हैं एक सेंटीमीटर बराबर 500 मीटर। तो हमने क्या किया, एक किलोमीटर से भी कम का पैमाना हमने रख लिया 500 मीटर। तो ये क्या हो गया, उसके कंपैरेटिवली उसकी तुलना में एक बड़ा पैमाना हो गया। तो इस चीज को बड़े पैमाने और छोटे पैमाने का आपको अंतर समझना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। मानचित्र मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए मानचित्र हम अभी देखते हुए और पढ़ते हुए आए कि हमने कितने प्रकार के मानचित्रों के बारे में पढ़ा। तो मुख्यतः जो होते हैं चार प्रकार के होते हैं, और चार प्रकार कौन-कौन से हैं? आपका भौतिक मानचित्र यानी फिजिकल मैप, राजनीतिक मानचित्र यानी पॉलिटिकल मैप, थीमेटिक या विषयक मानचित्र और भूसंपत्ति या कैडस्ट्रल मानचित्र। इस तरह कौन-कौन से होते हैं दोबारा एक बार रिपीट कर लेते हैं। भौतिक या फिजिकल मैप, राजनैतिक या पॉलिटिकल मैप, थीमेटिक या विषयक मैप और भूसंपत्ति या कैडस्ट्रल मैप। नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं। मानचित्र में रूढ़ चिन्ह क्या है? मानचित्र में रूढ़ चिन्ह क्या है? तो परंपरागत मान्यता वाले चिन्ह, परंपरागत मान्यता, आपने देखा होगा रूढ़ शब्द जो है वो रूढ़िवादी, रूढ़िवादी मतलब पुरानी विचारधाराओं से संबंधित एक शब्द है। रूढ़ शब्द को क्या कहा जाता है? पुरानी विचारधाराओं से संबंधित एक शब्द के तौर पे यूज किया जाता है। तो हमने यहाँ कहा गया परंपरागत, परंपरा मतलब पुरानी परंपराएँ जो चली आ रही हैं उसके हिसाब से हमने चिन्ह को, जैसे कि पानी को हम सामान्य तौर पे जो मैप है वो नीले कलर से दिखाते हैं, है ना, आसमानी और नीले कलर से दिखाते हैं। तो ये परंपरागत चिन्ह है उसके कि हाँ भाई नीले कलर से दिखाया जा रहा है तो ये पानी का सिंबल है। तो इस तरीके से जो रूढ़ चिन्ह है वो कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम ग्लोब निर्माण कब का माना जाता है? प्रथम ग्लोब निर्माण कब का माना जाता है? कब माना जाता है प्रथम ग्लोब निर्माण? जो है तेरहवीं सदी के पश्चात पहला ग्लोब जो बना था वो तेरहवीं सदी के पश्चात माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किस सदी में हुआ? प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किस सदी में हुआ? देखिए, जब मानचित्र की बात करते हैं तो प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, तो इसका हमें जानकारी होनी चाहिए। प्रिंटिंग मशीन का जो आविष्कार है वो सोलहवीं शताब्दी में माना गया है। प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार कब माना गया है? सोलहवीं शताब्दी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खाका किसे कहा जाता है? खाका किसे कहा जाता है? तो देखिए, खाका जो शब्द है उसको हम समझते हैं छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट वर्ड है वो है रेखा चित्र। यहाँ देखिए मानचित्र शब्द का उपयोग नहीं किया गया है। मानचित्र में क्या हो गया, बिल्कुल निश्चित अनुपात में अगर कोई चीज खींचा जाती है, जैसे कि एक सेंटीमीटर में अगर 500 मीटर रखा गया है तो मतलब वो 500 मीटर ही है, ऐसा नहीं है कि एक सेंटीमीटर साढ़े चार सौ मीटर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर खाका जो शब्द है, खाका जो है रेखा चित्र खींचा गया है, मतलब उसका पैमाना बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं है कि ऐसा नहीं कि इतना ही है, ऐसा नहीं होता, उसमें लगभग माना जाता है, उसमें अंदाजे से बनाया जाता है। जैसे कि मान लीजिए आप अपने मित्र को कहें कि भाई विद्यालय का मतलब अपने स्कूल का एक खाका बनाकर दे दें कि यहाँ से आने का रास्ता ये है, तो आप छोटी-छोटी चीज़ें को वहाँ शो करेंगे और एक मतलब ऊपर हल्की सी रेखाओं से बना के उसको एक रास्ता दिखा देंगे कि यहाँ से यहाँ पे ये मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा और इस तरीके से आप आ जाना। तो आपने एक पेज पे खाका बना दिया उसका, तो वो खाका कहलाएगा। रेखा चित्र क्या हुआ, बिल्कुल एग्जैक्ट, बिल्कुल अनुपात में आपने कोई डायग्राम बनाया, कोई पूरा चित्र बनाया, वो मान रखकर अगर कोई चित्र बनाया तो वो मानचित्र है। लेकिन जब हमने अंदाजे से कोई चीज बनाई तो वो रेखा चित्र है। तो छोटे क्षेत्र का, अब विद्यालय के पास आने का रास्ता कोई बड़ा मानचित्र तो बनेगा नहीं, छोटे से एरिया का ही चित्र बनाया जाएगा, तो वो क्या कहलाएगा, वो खाका कहलाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेखा चित्र किसे कहा जाता है? तो रेखा चित्र के बारे में हम अभी बात कर रहे थे। रेखा चित्र किसे कहा जाता है? रेखाओं से बनाया गया गैर अनुपातिक चित्र। गैर अनुपातिक चित्र यानी अंदाजे से बनाया गया चित्र, उसमें एग्जैक्ट अनुपात नहीं होता है, निश्चित अनुपात हम नहीं लेते कि भाई इतने में इतना इतना माना जाए। मान लीजिए दो सेंटीमीटर में 500 मीटर माना जाए, ऐसा कुछ नहीं है, उसका कोई निश्चित नहीं होता, वो जस्ट एक रेखा चित्र होता है, अप्रोक्स आइडिया होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, दिक सूचक यंत्र की सुई किस दिशा को निर्धारित करती है? दिक सूचक यंत्र की सुई किस दिशा को निर्धारित करती है? तो पहली बात तो हमें पता होना चाहिए दिक सूचक क्या है। दिक एक संस्कृत का शब्द है, दिक यानी दिशा, दिशा सूचक यंत्र या दिक सूचक यंत्र क्या होता है आप सभी जानते हैं, कंपास होता है और उसकी जो सुई होती है वो किस दिशा को निर्धारित करती है, तो इसका आंसर हम सभी जानते हैं, वो है उत्तर दिशा। तो ये इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। तो मिलते हैं नए चैप्टर में नए फैक्ट्स के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।